असलाम अलेकुम मेरी प्यारी फैमली कैसे हैं आप लोग उमीद है बिलकुल ठीक ठाक होंगे और बहुत मज़े में होंगे जैसा कि आपको नजर आ रहा है जल्दी जल्दी से हो रहा है प्याज फ्राइए और प्याज में क्यों फ्राइ कर रही हूं आज हमारे किचन में बन ही लजीज चिकन बिर्यानी जो कि मैं अपने स्टाइल में बहुत ही जल्दी जल्दी से बना रही हूं जनाब दो अदद प्याज में अच्छे से फ्राइए उनको कर लिया थोड़े से ओल में और उसके बाद मैं उसके अंदर जो है तो चिकन को फ्राइए कर रही हूं और आलू जो है मैं वो बॉIL कर रही हूं और आलू में अने एक पिंच जो है तो वो उसकी add कर दी है जो हमारे पास हर घर में मुजूद होता है color food कलर जो होता है वो ही मैंने थोड़ा सा add कर दिया भी मैं आपको बताती हूं कि इसको हम किस तरह से इसमें जो है दो बना रहे हम तो चलिए अब आप देखते जाएए इसको हमने फ्राइ किया है साथ में हमने थोड़ा सा इसमें अडिशनल जो है नमक और सुर्ख मिर्च एक्स्ट्रा मैं जरूर एड़ करती हूँ क्यूंकि मेरा ये ख्याल है कि इसके इलावा मतलब बिर्यानी है वो अच्छे से नहीं बन बिचुम्द थे जरुटी है भगी में अडिवा नहीं भी मरोम पूंच से दोड़ा सा नहीं, हमारा झापा बिर्यानी यह व हो बहुद ही तबाही का, और बहुत मज़ाने वाला हमें। अलू हो गए बॉइल बस हमारा चिकिन भी तक्रीबन तयार है इसमें हम वही बॉइल किये हुए जो थोड़ी सी कसर रहती थी उन बॉइल डालों में उसको मैं इसमें एड कर रही हूं चलिए जी यह तो अलू भी थोड़े थोड़े तूटने लगे बटी है कि अब बस मिनट ही मैंने उसको दम पे रखा और अब मैंने साथ में जो है चावल भी दो अदद मोटी लाइची और दो से तीन जो है तो छोटे-छोटे पीस थे मेरे पास दार्चीनी के उनके साथ मैंने चावलों को बॉइल कर लिया पानी में एक कनी की कसर छोड़के उसके बद मैं इतनी उम्दा उसकी खुश्बू और कलर और बिर्यानी तो बस वावा ही हो गई थी ना घर वालों ने तो बस तबाई डाल दी थी उन्होंने का बस आपने आज बहुत ही अच्छी बिर्यानी बनाई है और आप देखिए ये मेरे पास हरी मिर्चे हरा धनिया और जो है बार ये भी इसको खाना है क्योंकि ये बहुत मज़े की है और इन्शाला ताला हम दुबारा इसी तरह मिलते रहेंगे अल्ला हाफेज